और उत्तर प्रदेश में बुलन सहर जनपत के जेवर में भाजपा कार्यालय का यहां पर उद्घाटन किया गया है कार्यालय के उद्घाटन में आपको बता दे कि पूर्व मंत्री एवं सांसद डॉक्टर महेश सर्मा समेत और भी तमाम भाजपा के नेताउं सहित इस्थानी लोग मौजूद रहे हैं सांसद डॉक्टर महेश सर्मा ने अपने संबोधन में बताया है कि पहले जेवर के लोगों की इस्थिती बहुत अच्छी नहीं थी लेकिन आज बहुत ही अच्छी इस्थिती है भाजपा सरकार में जेवर के लोगों को बहुत कुछ मिला है एयरपोर्ट बनाया जा रहा है और किसानों के भी हित में सरकार काम कर रही है साथी कहा है कि किसानों का भी बड़ा फाइदा होगा इस दोरान सांसद डॉक्टर महेश सर्मा ने आपको बता दे कि प्रदेश की योगी सरकार और केंदर की मोधी सरकार ने जेवर का संपूर्ण विकास किया है और साथी उन् सरकार ने जिस पितने 2014 के बाद से जब ने मुदी जी की सरकार आई और प्रदेश के अंदर योगी जी की सरकार गुणातमक परिवर्तन हुए और खास तोर पर एक जेवर छेतर जो पिछड़ा छेतर कहता था और मैं समझता हूं यहां के लोगों ने बहुत कस्ने लें लेकिन अब जेवर का भविश उच्वल है आज इस तंगोस्थी का यहां यूजन किया गया है कि प्रदेश की और देश की सरकार ने अपने छेतर के लिए और किसानों के लिए खास तोर पर क्या-क्या कारिये किये इस विशह पर आज एक चर्चा होगी और जिस विशह पर यहां के शुशेना के कारकरताओं ने अपने हातों में कटोरा लेकर सडकों पर भीक मागी है और केंदर की मोधी सरकार के खिलाप जमकर यहां पर विरोध प्रदरशन किया है साथ ही भीक में मिलने वाले पैसे को प्रदानमंतरी फंड में जमा करने की बात शुशेना के कारकरताओं इस तरह से देश की आप इस्तिती देख रहे हो पेट्रोल डीजल की ताम आसमान पर चूरा हैं। पिछले तीन महीनों से किसान सडकों पर बैठा हुआ। चातर आज जगे जगे आज रोगी से लेके चातर और हर आजमी महंगाई को लेके तरस्त है। लेकिन ये बैरी उंगी ऐसी की सरकार माननी परण Mettler कि बात सुनने को तयार नहीं है बहले वो किसान और नो भले हमारे छात रहे हो पैसे व क्कातर आ इसलिए देश के लिए हम सब लोगों को जिस तरह बिल्कुल बिघारी बना दिया इत देश को उस को लेकर के शिफसेना सब्सक्राइब उतर कर बीक मांग करके परदर्शन कर रही है जैबावानी जैचिवाज